आज हम फिर से हाजिर हैं आपके सामने एक बहुती इजी एंड टेस्टी रेसिपी लेके आज कल की भागदौर की जिंदेगी में अक्सर सुनने को मिलता है कि लोगों को खाने की कोई वक्ती नहीं मिलता है बहुत लोग तो ऐसे भी होते हैं कि अपने फर्स्ट मिल यानि ब्रेकफ़स्ट ही स्किप कर देते हैं और फिर बाहर जाके जंक फूट कंज्यूम कर लेते हैं जिसका हामफुल एफेक्ट डिरेक्ट हमारे हेल्थ के उपर पड़ता है क्यूंकि ब्रेकफ़स्ट सारे दिन का फर्स्ट एंड वाइटल मिल होता है इसी लिए आज हम लोग याना डायेट क्लिनिक पावर्ड बाई सस्तासुंदर.com की ओड से आपके लिए बहुती फास्ट एंड नुट्रिशस ब्रेकफ़स्ट आइटेम ओवरनाइट ओड्स रेसिपी लेके आए हैं और ये आइटेम जिनके पास टाइम कम होता है वो अपने फैमिली के लिए भी इजीली ट्राइ कर सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनता है ये ओवरनाइट ओड्स इसे बनाने के लिए हम लोगों को चाहिए रोल्ड ओट्स 3 टेबल स्पून्स लो फैट कर्ड 100 ग्राम्स चॉप्ट रेजिन्स यानि किश्मिश 2 टी स्पून्स बेसल सीड्स 2 टी स्पून्स बनाना यानि केला 1 मिडियम साइज आमंज 5 ग्राम्स पहले एक मिक्सिंग बोल लीजिए और उसमें रोल्ड ओट्स लो फैट कर्ड यानि खटा दही और कटे हुए यानि किश्मिश लेके अच्छे से मिक्स कर लीजिए अभी इस मिक्स्चर को फ्रिज में ओवन नाइट सोख करने के लिए 8 से 10 खंटे रख दीजिए अब हाफ क्लास पानी में 2 टी स्पून बेसल सीड्स सोख करने के लिए रख दीजिए ये सीड्स का वॉल्यूम सोख करने की वज़ा से सुभ में इंक्रीज हो जाएगा नेक्स टे अपने फ्रिज से मिक्स्चर को निकाले और उसको नॉर्मल टेम्परेचर में लाने के बाद उसमें सोख बेसल सीड्स, स्लाइस्ट बनाना यानी केला और कटे हुए आमंद बदाम मिक्स कर लीजिए तो बन गया आपका नुट्रिशस ब्रेक्फरस्ट आइटेम ओवर नाइट ओर्स ये ब्रेक्फरस्ट रेसिपी, कॉंप्लेक्स काब्स, प्रोटीन, हेल्दी फैट्स के साथ साथ माइक्रो नुट्रिएंस का भी बैलन्स सोर्स है जो हार्ट हेल्थ मेंटेनेंस करने के लिए बहुती लाबदायक है So guys, enjoy your overnight oats every day at breakfast.